जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Vijaypath defence education YouTube channel पर। इस वीडियो में डिस्कस करेंगे HP police daily mix GK के टॉप 15 प्लस क्वेश्चन जो कि आपके हिमाचल पुलिस एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। आज हमारी क्लास 16 ये रहेगी, पार्ट 16 हमारा HP police daily mix GK का रहेगा, जिसमें 15 प्लस क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो कि आपके हिमाचल पुलिस एग्ज़ाम को देखते हुए बनाए गए हैं। ये टारगेट आपके लिए रहेगा 2021, जिसको आपको क्रैक करना ही है। तो आज की वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, हमारा बेसिक फाउंडेशन का कोर्स भी स्टार्ट हो चुका है, जो कि आपको दिलवाएगा 100% श्योर सक्सेस, कवर करवाता है आपके आने वाले सभी स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट्स एग्ज़ाम को। आप अपनी तैयारी इसमें बिल्कुल बेसिक के साथ स्टार्ट कर सकते हैं। इसमें आपको मिलेंगी online test series, special notes और बुक्स। सो 100% श्योर सक्सेस के लिए आप Vijaypath Defence Education में अपना बेसिक फाउंडेशन का कोर्स स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आपने अभी तक हमारे पार्ट 15 तक HP police daily mix GK नहीं देखा है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर ऊपर आई बटन में जो है वो आपको इसका लिंक मिल जाएगा, जहां से आप इसको इजीली देख सकते हैं। सो आज की वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, भागसूनाथ झरना कहाँ पर स्थित है? तो भागसूनाथ जो हमारा झरना है वो हमारा स्थित है धर्मशाला में। ये पड़ता है हिमाचल प्रदेश के जिला कांगड़ा में। काफ़ी प्रसिद्ध है। यहाँ पर भगवान शिव का जो है वो मंदिर भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के विधानसभा अध्यक्ष कौन हैं? हिमाचल प्रदेश के वर्तमान के जो विधानसभा के स्पीकर हैं उनका नाम है विपिन सिंह परमार, जो कि हमारे विधानसभा अध्यक्ष से पहले हिमाचल के हेल्थ मिनिस्टर भी रह चुके हैं। इनसे रिलेटेड एक इम्पोर्टेंट फैक्ट मैं आपको बता दूं, ये डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा से बिलोंग करते हैं। इनका सुलह विधानसभा क्षेत्र पड़ता है, जो कि हमारा तहसील Palampur में पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य को आलू का बीज गृह या फिर होम ऑफ सीड पोटैटो कहा जाता है? तो हिमाचल को जो है वो आलू का बीज गृह कहा जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। और अगर मैं बात करूं, आलू केंद्रीय अनुसंधान केंद्र जो है ये शिमला के कुफरी में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नगरोटा बस अड्डे का नाम किस महान व्यक्ति के नाम पर रखा गया है? तो जिला कांगड़ा में हमारा नगरोटा बस अड्डा पड़ता है। इसका नाम रखा गया है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी के नाम के ऊपर। काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए ये बनता है।
नेक्स्ट वन है, कंप्लीट फूड के नाम से किसे जाना जाता है? जनरल साइंस का काफ़ी इजी क्वेश्चन आपके लिए है। कंप्लीट फूड के नाम से हम मिल्क को जानते हैं। अगर मिल्क के पीएच मान की बात करें तो 6.6 या फिर 6.4 जो है वो इसका पीएच वैल्यू हम काउंट करते हैं। इसकी जो है वो वेरिएशन के लिए हम इसको 6.4 को ही ज़्यादा प्रेफरेंस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रार्थना समाज की स्थापना किसने की थी? तो प्रार्थना समाज की स्थापना की थी आत्माराम पांडुरंग ने। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रगान जनगणमन कहाँ से लिया गया है? तो राष्ट्रगान जनगणमन जो है ये लिया गया है गीतांजलि से। गीतांजलि से काफ़ी सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट आपके लिए बनते हैं। गीतांजलि को रविंद्रनाथ टैगोर जी ने लिखा था और गीतांजलि के लिए 1913 में रविंद्रनाथ टैगोर को विश्व का सबसे बड़ा पुरस्कार नोबेल पुरस्कार उनको दिया गया था और ये दिया गया था साहित्य के लिए, लिटरेचर के लिए। और रविंद्रनाथ टैगोर जो हैं वो पहले ऐसे भारतीय हैं जिनको नोबेल पुरस्कार गीतांजलि के लिए दिया था। और गीतांजलि से ही हमारा राष्ट्रगान जन गण मन लिया गया है और इसको गाने में कुल 52 सेकंड का समय लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी कहाँ पर स्थित है? भारत की पहली स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी हमारी स्थित है मणिपुर में। आपको कमेंट बॉक्स में मणिपुर की राजधानी बतानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टूटी हड्डियों को जोड़ने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो टूटी हड्डियों को जोड़ने के लिए पीओपी का यूज़ किया जाता है, जिसको प्लास्टर ऑफ पेरिस के नाम से हम जानते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीमोग्लोबिन किस गैस के कांटेक्ट में आने से मनुष्य की जान जा सकती है? तो हीमोग्लोबिन जो हमारा HB होता है वो ऐसी कौन सी गैस के कांटेक्ट में आए जिससे मनुष्य की जान जा सकती है? तो वो गैस है हमारी कार्बन मोनोऑक्साइड। हीमोग्लोबिन जो है वो ऑक्सीजन के साथ कांटेक्ट बनाती है, लेकिन अगर उसके साथ कार्बन मोनोऑक्साइड मिल जाए, कार्बन मोनोऑक्साइड का फॉर्मूला होता है CO, अगर कार्बन मोनोऑक्साइड उसके साथ मिल जाए तो ये ऑक्सीजन जो है जहाँ जो हमारे पास आती है उसको ब्लॉक कर देती है, मतलब ब्लॉकेज की एक ऐसी कंडीशन वहाँ पे पैदा करती है ताकि मनुष्य जो है वो वहाँ से सांस नहीं ले सकता। उस वजह से जो है ये हमारी ऑक्सीजन को ब्लॉक कर देती है और इससे मनुष्य की जान जा सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल के किस ज़िले में सबसे अधिक सेब होता है? रिपीटेड क्वेश्चन है, मोस्टली यहाँ पे थोड़ी सी कंफ्यूजन होती है क्योंकि हिमाचल के शिमला, कुल्लू, चंबा यहाँ और किन्नौर में जो है वो काफ़ी सारे सेब उगाए जाते हैं और सबसे ज़्यादा सेब जो है वो शिमला में उगाया जाता है। मोस्टली यहाँ पे चंबा को जो है वो काफ़ी सारे स्टूडेंट टिक कर देते हैं, इसलिए वो उनका आंसर गलत हो सकता है। तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो है हमारा शिमला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश का एकमात्र बांस उद्योग कहाँ पर स्थित है? तो ये हमारा स्थित है जिला कांगड़ा में, जहाँ पर बांस का अचार भी बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेणुका मेला किस जिले का प्रमुख मेला है? तो रेणुका मेला जो है ये सिरमौर का एक प्रमुख मेला है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और सिरमौर में हमारी रेणुका झील भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा खेल मैदान कहाँ पर स्थित है? तो हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा खेल मैदान जो है ये हमारा स्थित है सुजानपुर में, जहाँ पर होली का मेला जो है वो खेला जाता है। और राजा संसार चंद ने वहाँ पे ब्रज जैसी होली का त्यौहार जो है वो शुरू करवाया था। सुजानपुर से काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट हमारे हैं। सुजानपुर हमारा डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर में पड़ता है। सुजानपुर में एकमात्र हिमाचल का सैनिक स्कूल है जो कि है हमारा टिहरा में। और उसके बाद हमीरपुर से इम्पोर्टेंट फैक्ट है, हमीरपुर में हमारा HPSSC भी पड़ता है, जो कि हिमाचल के मोस्टली सभी क्लास 3 और क्लास 4 के एग्ज़ाम्स को करवाता है, Himachal Pradesh staff selection commission. Next question की बात करते हैं, लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का, YS Parmar उद्यान एवं वन विज्ञान विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई? तो YS Parmar university horticulture university जो है ये हमारी पड़ती है सोलन में, नौनी में, जिसकी स्थापना हुई थी 1985 में। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। आप हमें सोशल मीडिया के ऊपर ज़रूर फॉलो करें, व्हाट्सएप ग्रुप के साथ ज़रूर जुड़ें। इसमें आपको डे टू डे के current affair, PDF, study material, HPG के नोट्स और जॉब अलर्ट प्रोवाइड करवाया जाता है। हमारा हिमाचल पुलिस का एडवांस बैच स्टार्ट हो चुका है, जिसको आप ज्वाइन कर सकते हैं Vijaypath Defence Education में। तो वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स में शेयर करें। मिलेंगे जल्दी ही नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।